जैन दोस्तों आज जो मैं बताने बाला हूँ यतना महत्पूर्ण जानकारी है कि हर किसी को इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए अगर इस वीडियो का पूरा नहीं देखते हैं तो बहुत सारी जानकारी से बंची तरह जाएंगे मैं आपको आज बताने बाला हूँ कि सदोगे बेढ़न कर पकास जगों इत्रानुक बाहर साथ दें राखवान होता है कि है घए गघां में में धर को बंद से या फिर देखरी के लिए लिए निग करtha ठैकि गभी थोटे आख़ घर होता है तो वह भी किसी कुछ को देखरे के लिए कुछ कभी विद्धेश चले जाते हैं कभी जोब करने जाते हैं और छे महिना एक साल पर घड़ वापिस आते हैं तो आज मैं बताता हूं के उस पहलू को जिसमें आपको बताऊंगा कि क्या कि किसी को आपने क्वार रहता भी है तो क्या वो समझ पर मालिक बंच करूंगा अगर आपका यह काम का नहीं भी होगा ता आप किसी को राहे सकते हैं मसवराद दे सकते हैं किसी को बता सकते हैं इस चीज को समझ लेजिए इस कानुन को समझ लीजिए इस पर सुप्रीम कोट का बहुत बड़ा फैसला आया है अगर इस फैसला को आप जान लेते हैं तो आपको भविश में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी इस जजमेंट के आदार पर आप हमेशा अपने पक्ष में फैसला ले सकते हैं मैं आपको बता दो कि कोई भ नहीं कि पर करने के लिए हुआ तो दिक्कत नहीं है तो मैं आपको बदा दू कि अगãy subscribe California मैं तो साल दो साल पे गाव में ऊता हूं तो अपना देखरेक करना कि और किसी परकार की समंस्या होगी तो मुँझे बताते रहना अब क्या हुआ कि काफी दीन तो को बेखती उस मकान में रहता रहा देखने करता रहा रहता रहा हुआ कि जो मकान मालिक जिसका मकान था वो बाहर में रहता था बिदेशों में रहता था तो होता है क्या था कि साल में एक साल में छे माइना में दो साल में कभी कभार आता जाता तो हुआ यह कि कुछ दिनों बाद जब बारा साल क्राउस हुगिए आप जानते हीए जिसे कूल कंग जयते हैं कि किसी परपटी पर आप रहते हैं तो उस्त जमीन का मालिक आना हख jij अएसे हो जाए टाये मकान मालिख कोट जाए उस परिस्तिति ही में भी आगर आपको सावित कर देते हैं आप सावित कर देते हैं यहां पर हो तो फिर आप उस मकान का माली Chore जगे हो जाते है उस पृपड़िक का माली को गजयते हैं तो इसी परकार से तो मुझे उसकी जरूरत है मैं यहां खुद रहूंगा तो वह जो 49 कर था तो वह जो कि यह कर आक है का यहां पर यह का यह जब उसके मैं उसने डवाव नाया मैं उसने क्या गया उसने दिवानी कोट में मुकदमा कर दिया इस आधार पे मुकदमा कर दिया कि मेरा पर्तिकूल कभजा है मैं यहाँ पर काफी समय से हो यह पर्पर्टी मेरी ही ही वाजाएगी इसका मालिक मैं हूँ तो कॉट में चला सत्रे नियाले में मुकदमा चलता रहा चलता रहा देखिए उस केर्टेकर के फख्ष में ही फैसला आ गया क्योंकि उसने सारा पुरूफ वहां पर बना रखा था जितना भी पुरूफ होता है उस डोकॉमेंट्स वहां पर जैसे कि प्रूफ में क्या होना च चुका था इस अधार पर दावा करने लगा तो वह दावा करने लगा सत्रे नियाले ने उसके पक्ष में फैसला दिया उसके पक्ष में फैसला दिया मकान मालिक सोचा कि अब होगा क्या मैं तो हार गया अब तो मकान मुझे छोड़ना पड़ेगा तो वह क्या किया हाई कोट चलता है यही नियम चलता है कानून पूरे देश के लिए एक ही होता है तो चलता रहा चलता रहा मामला चलता रहा वह भी किया टेकर के पक्षपर फैसला आ गया यहां पर 15 साल से हूँ इसलिए उसके पक्ष में पुरा निरास हो गया असहाय हो गया वह निगेटिव होने लगा लेकिन उसके पास था वह गया सुप्रीम कोट गया वहां पर दूनों फैसला को सुप्रीम कोट ने पलड़ दिया इस बात को आप समझ लेजिए कि सुप्रीम कोट ने दोनों फैसला को पलड़ दिया उसने बोला रद करते हुए उन दोनों फैसला को पलड़ते हुए यह बोला कि मकान मालिक मकान मालिक है जमीन मालिक है या पुरपटी मालिक कोई भी केर टेकर रखता है या फिर देख रे कितना साल से भी हो नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकता कि इसने देखने के लिए दिया ना तो वह किराये मनम्मot किसी परकार का यह कहा गया हुद सिर्फ देखने के लिए दिया गया कि आप रहो उसंए चीम देखरे कर और ऑसका नहीं होुद आप देखरे करेंगे तो वो मालिक आना हग कभी नहीं पा सकता है क्योंकि भले ही पुरूब बना ले ऐसे बहुत सारे लोग है जो कियर टेकर रखते हैं देखरेक के लिए बिद फैमिली लोग रहता है पुरे फैमिली के साथ रहता है उसका मकान मालिक है कि दिल्ली में मुंबई में कुलकता में होता जब बेखती वहाँ पर बीना यसको रखे करते हो अगर मालिक उसे किसी परकार को नोटिस नहीं में नहीं बनाता या फिर उसे मालिक आना हक होता है वहाँ में हो वहाँ पर एडवर्स पोजिशन लाग होता है लेकिन मैं तो खुद रख के गया हो मेरी मर्जी से रहो मैं जब बोलूंगा तुम हट जाना तुम देख देख करो अपनी जिन्दगी बिताओ कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जब जरूरत होगी तुम हट जाना चाहे वह 20 साल से हो उसका मालिक आना हक नहीं हो सकता है तो सुप्रीम कोट्स ने फैसला मकान अलिक के पक्ष में दिया मकान मालिक बहुत खुस हूआ और दों कानून पर भरोसा बर्ः गया मकान मालिक ने सीपी सी के आदेश साथ और इगारा के तहत अरजी दी ती जिससे कोट सुईकार कर लिया था इस बात को समझ लिए, कौट ने लाश में कह दिया, सीधा कह दिया, फैसला देते हुई यह कहा कि तीन महीना के अंदर, तीन महीना के अंदर में केर-taker हो, नौकर हो, जो भी उस पर कबजा कर रखा है, और उस वेक्ति ने तीन महीने के अंदर उस मकान को उस परपटी को खालिक कर दिया मकान माली के अंडर में फिर वह मकान आ गया आपके जनकारी के लिए बता दो कि ये फैसला एकीस नौ दोहजार एकीस को आया था सुप्रीम कोट से अगर इस जज्जमेंट को आप जानना चाहते हैं देखना चाहते हैं तो सुप्रीम कोट के साइट पर आप देख सकते हैं वहाँ पर आपको इसका जज्जमेंट मिल जाएगा डेट मैंने आपको बता ही दिया है 29-2021 की इसका यह फैसला है इसके अलाबा बाकी जनकारी चाहिए तो सारी जनकारी मैंने इस वीडियो में बता दिया है अगर इस वीडियो का आपने पूरा नहीं देखा है तो फिर से आप सुरू से अंतक इस वीडियो को दुबारा देख सक सकता है कि 12 साल से जएदा किसी के जमीन बेना लड़क कर दो चारा नहीं कर रहा है तो वो दावा कर सकता है अगर उस बीच में मकान मालिक किसी परकार कसे नहीं देता मतलब परपटी मालिक किसी परकार का उसे नोटिस नहीं देता है या फिर किसी परकार का करवाई नहीं करता है या फिर उसे हटाने की कोशिस नहीं करता है किसी परकार का उसके पास पूरूप नहीं है अगर बिना रोप टोक के बेखती है अगर मकान मालिक आता जाता भी है ल प्रूफ ना भी है मालिकाना हग प्राप्त ना भी होता है तो फिर दस साल बिस साल पास साल उसे कोट का चकर लगाना ही होगा फिर क्या फायदा इसलिए आप किसी को अपने परपटी पर रखते हैं जमीन पर रखते हैं तो आप इसका प्रूफ रखें बक्त बक्त पर समय समय पर दो साल, चार साल, पास साल पर चेंज भी करते रहा, जादा रिस्क नहीं ले है पूरपटी के मामलों में इस लिए, इसलिए कि पूरपटी का रेट अभी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, चाहे गाउं हो, छोटा सहर हो, बढ़ा सहर, एसकी को लाल की किसी को लाल चा जाता है तो अपने परकति पर गठर को भी बदलते रहें मसší को दस सल वारा सल रहने का माउकान नहीं दे समय कि हिसाब से बदला नहीं थे बीच-बीच में आकर करते रहा है कोई कि आते कर रहा तो कोसिस करें कि उस मकान में परपटी में उसका kisipर का करने बहुत सारी चीजां को सकती है तो किसी परकार का उसके पास पूरूफ ना बनने दे आप खुद खर्च करें भले ही रहने के लिए कोई दिक्कत नई है जो में बहुत सारी चीजें ऐसी कही गई है जिसमें आप बहुत सारी बात कही गई है आपके तरफ से थोड़ी कम जोरी होती है थोड़ा देल देते हैं तो फिर आप मुसीबत में पढ़ सकते हैं भले ही वह पर परपटी आप हासिल कर लेंगे दुबारा लेकिन फिर तो जाना ही पड़ेगा अगला बंदा कोड चला गया तो आपको पासल-दसल घसीर देगा और अपका स्ब्सक्राइब आप सब्सक्राइब करते हैं चाहते जो किसी के परपटी पर है चाहरे दो साल से चाहर साल से है पान साल से है तो कभार आता जाता है कमाई चोटा ने कर बनाया किसी करके आप उस-पर रहने के लिए दिया हुआ यह तो आपको बंदा रहने के कोई आपको तौज साल के लिए दिए परियास कर नहीं मालिक होता है का मामला होता है । इमानदारी से किसी pee पर घची में अगली ब्रक्ति और ज्ग आहले चार में चसानिा इसा नहीं हो कि अपको पता चले कि सत्र चले कि सक्सामाइब की कोर्ट सब्सक्राइब । आप बीच में हार जाए आपको जो भी आपके पास रहा वह भी निस्तों नाबूद हो जाए वह भी खतम हो जाए तो दोस्तों कैसी लगी मेरी जानकारी इससे समधित और भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बक्स में लिख से कुछ छूट गया है या फिर कुछ भूल गया हूं गया तो कमेंट ब्क में वात को लिख दें मैं इस टोपीक को फिर से वीडिय बश्दी ब्मा दूंगा जी चूट गई हुए इसके अलाव आपको किसी भी ट्रुपिक गय का वीडियो चाहिए जरूर लिखें चाहिए कानून से संब्ट Indian इससे सब्ढ़नितों पोस्ट अब सब्सक्राइब करते हैं बहुत सारे लोग को जबाब नहीं दे पाता हूं कि यह बात ध्यान में कमेंट को पढ़ता हूं और टोपिक बनाता हूं आज नकल वीडियो जरूर बनाओंगा तो आप जरूर लिखते तरह मैं इसको जबाब नहीं देपाता हो तो आपको वीडियो जरूर आजनकल मिलेंगा तो । टोफिक पर जरूर आजनकल मिल जाएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपसे रिक्वेस्ट करूँ गा कि चैनल के मेरा सब्सक्राइब आहिए तो सब् कोटी कोटी धन्यबाद देता हो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सुक्रिया धन्यबाद जाएं दोस्तों